Hi guys, welcome to Priya is vlogging. फिर से एक और दिन सुबह सुबह 4 बजे हम अपनी मॉर्निंग रिचुअल्स करके पहुंच गए योगा ग्राउंड में। और यहाँ पर जगह जगह हवन और यज्ञ भी चलता रहता है, आप बीच बीच में उठ के वहां भी बैठ सकते हो। तो मोहित और पार्थ बैठे हुए हैं। योगा करने के बाद वापस कुटिया तक आने का रास्ता मैंने रिकॉर्ड किया। मैंने सोचा मैं आपको दिखाऊं तो सही इसकी खूबसूरती कितनी ज्यादा है गाइस। ये अभी सुबह कहते हैं ना पौ फटना, मतलब अभी सुबह हो रही है, सनराइज हो रहा है। तो योगा ग्राउंड से अपनी कुटिया तक जाने का रास्ता आपको मैं ये पूरा दिखा रही हूँ। कितना फूलों भरा है, कितना खूबसूरत है। और जब पूरी धूप निकल आती है दिन में तो और भी ज्यादा ब्यूटीफुल हो जाता है। आज के इस व्लॉग में मैंने गाइस 2-3 दिन के क्लिप्स इकट्ठे कर दिए हैं। मैंने आपको काफी सारी डिटेल्स बताई हैं इसमें क्या क्या होता है, कैसे होता है, क्योंकि जब 3-4 दिन निकल गए तब मुझे भी अच्छे से समझ में आया कि यहाँ पर क्या है और वो कैसे आपको फायदा करे। तो इस ब्लॉग को भी ध्यान से सुनना और आप एंजॉय करोगे इस ब्लॉग को। I hope आपको ये पसंद आ रहा होगा। और अगर आप मोटिवेटेड फील कर रहे हो मेरे इन ब्लॉग्स को देखकर, तो मैं तो आपसे कहूंगी कि अगर आप अपनी बिजी रूटीन में से टाइम निकाल के अपनी फैमिली को ले जा सकते हो योगग्राम, तो जरूर जाओ, चाहे आप बीमार हो चाहे नहीं हो, but this is a blessing for every human being and I am proud कि ये हमारे इंडिया में है।
गाइस लंच टाइम और हमें जाम मिल गया हमारा रम का। जाम से जाम टकराए जा।
Thank you, cheers. जय बाबा रामदेव की।
जय बाबा रामदेव की।
Guys, Dracula blood. Hi guys, हम खाना खा के आ रहे हैं डिनर, और आज था मेरा जूस डे, लेकिन आज किसी कारणवश मेरे को मेरी डॉक्टर ने रात को खाना लिख दिया, खिचड़ी वगैरह, and I am so happy. और ये रही हमारी रीचा।
हाय हाय।
अरे अपने ऊपर तो लाइट कर बहन। <laughs> ये देखो, ये यहाँ कर और सुकड़ी पतली हो गई है, देखना ज़रा।
हाँ प्रिया, हाँ
कहाँ सुकड़ी पतली हो गई हो यार।
और तुम्हारे जीजू का तो 5 किलो वेट गिर गया है 2 दिन में भाई साहब।
मुझे तो वापस जाके बनाना पड़ेगा। <laughs>
मैं तुम्हें पराठे पेलूंगी घर जाके।
काश हमारे भी 5-5 किलो कम हो जाते।
नहीं, हेल्दी बनाना पड़ेगा जाके।
मैंने अपना वेट नहीं चेक किया अभी तक कितना कम हुआ है, मैं वो सरप्राइज लास्ट डे के लिए रख रही हूँ गाइस।
मैंने भी।
मेरे सामने एक आंटी ने चेक किया था, उसका आधा किलो कम हुआ।
हाँ,
<laughs> बहुत परेशान थी वो।
तो फिर लोग चीटिंग भी तो कर रहे हैं ना, भैया के पास जाते भैया प्लीज खिचड़ी दे दो।
सही है। हाँ, चीटिंग कर रहे हैं।
हमने नहीं करी चीटिंग, थोड़ी सी करी थी, फिर हमें समझ आ गया कि नहीं करनी चाहिए।
Because it interferes na when you are on a juice diet, if you
हाँ,
हाँ इन्होंने रोटियां
eat some, you know.
ये हमारे साथ ये योगा टीचर है ना, इसलिए हमें करने नहीं दे रही उल्टे काम।
निचोड़ निचोड़ के उसमें से जूस निकाला है।
<laughs> रोटी का जूस। गाइस ब्रेकफास्ट टाइम। ये रहा हमारा परिवार, ये रही हमारी फ्रेंड, अरे उधर बैठी अंधेरे में। ये रहा नाश्ता, पपीता and dry fruits, watermelon and dry fruits, अनार एंड ड्राई फ्रूट्स।
दिमाग खा लो,
और जीजू को मिले हैं उबला हुआ टमाटर, ड्राई आलमंड स्प्राउट्स, मेथी स्प्राउट्स और एप्पल। स्माइल।
देखा जीजू को कितना कुछ मिला है।
दिमाग खा लो।
खा लो खा लो खा लो।
फ्रेंड्स, ये लगा हुआ है मेरे फेस पे एक बहुत ही बढ़िया कायाकल्प लेप जो कि रोज लगता है, कॉस्मेटिक लेप है, बहुत ही बढ़िया हर्बल। मैंने ना चुपके से दीदियों से पूछ के सीख भी लिया कि इसके अंदर क्या क्या है, तो वो मेरे चैनल पे डिटेल में आएगा Priaz Beauty Zone पे।
हेलो गाइस, <laughs> ओके आज है 25 मार्च और दोपहर के 2:30 बजे हैं। मैं हूँ अपनी कुटिया में और मैं बीच में पता नहीं कुछ ऐसी खास व्लॉगिंग नहीं कर पाई हूँ जहाँ मैं आपको बोलकर ज़्यादा बता पाऊँ क्या हो रहा है क्या नहीं। बट अभी मैं अकेली हूँ अपनी कुटिया में और रिचा गई हुई है अपना ट्रीटमेंट करवाने। मोहित और पार्थ साथ वाली कुटिया में हैं और वो भी अभी गए हैं अपना दोपहर का ट्रीटमेंट कराने। मुझे भी जाना है लेकिन मैं थोड़ा सा रेस्ट कर रही थी क्योंकि मैं व्लॉग एडिट कर रही थी आपके लिए। यहाँ पर भी कर रही हूँ। बहुत ही नेट की प्रॉब्लम है यहाँ पर। इनका जो वाईफाई ये रूम में देते हैं वो पता नहीं समहाउ रात को बड़ा तेज़ चलता है, दिन में नहीं चलता। और रात को मेरी हालत इतनी ख़राब हो जाती है कि तब मेरे से लैपटॉप का काम नहीं होता, थक जाते हैं दिन भर में। ये बीच में जो टाइम मिलता है तब मेरे को करना होता है तो वाईफाई चलता नहीं, फिर मेरे को अपना फ़ोन वोन का ही यूज़ करना पड़ता है नेट, और वो यहाँ पर थोड़ा स्लो चल रहा है, तो मैं वही कर रही थी। इसलिए अब मुझे भी ट्रीटमेंट के लिए जाना है। मैंने सोचा फटाफट व्लॉगिंग में आपसे थोड़ी बात कर लेती हूँ और आपको बता देती हूँ क्या चल रहा है। तो जब हम यहाँ आए थे ना सेकेंड डे, तो मोहित मैं और पार्थ तो मतलब रोने वाली हालत में थे कि यार ये क्या है, हमें जाना है वापस, हम नहीं कर सकते ये, क्योंकि खाने के नाम पर कुछ मिलता नहीं है, वो आपको डाइट पे इस तरह से डालते हैं। खैर मैं आपको बताती हूँ कि जब आप आओगे ना अगर यहाँ पे, तो पहले और दूसरे दिन तक तो आपका पक्का मन बन जाएगा कि हम जा रहे हैं वापस, चाहे पैसा डूबता है डूब जाए, हम ये नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपने अपने आप को समझा कर 1-2 दिन और रोक लिया तो आपको पता चलेगा कि आप अपने लिए और अपने परिवार के लिए एक लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस लेके जा रहे हो। आपको एक ब्लेसिंग मिल रही है इतनी बड़ी, जो आजकल के ज़माने में दुनिया मांगती है और नहीं मिलती। सबको हेल्थ इश्यूज़ हैं, सबको बीमारियां हैं, पैसा जितना मर्जी कमा लो सारा बीमारी ठीक करने में ही चला जाना है। तो यार पहले बीमारियां अपनी देख लो ना कि आपको ना हो, है ना। यहाँ पे योगग्राम में आपकी बॉडी की रियल डिटॉक्सिफिकेशन होती है। बाकी जितना भी यूट्यूब पे आप देखते हो ना, डिटॉक्स वाटर, डिटॉक्स ये, डिटॉक्स वो, that is all zero and fail. वो कोई आपको डिटॉक्स नहीं कर रहा है। एलोपैथी की दवाइयाँ खा खा के आपकी बॉडी में जितनी चीज़ों को सप्रेस कर दिया गया है ना, वो सारी गंदगी और बीमारियाँ निकालने के लिए आपको नेचुरोपैथी की तरफ आना चाहिए। मैं खुद बोल रही हूँ आज ये चीज़, जबकि मैं भी कुछ और ही सोचती थी। मतलब यहाँ पर एक हफ्ते का मिनिमम होता है पैकेज, 7 डेज़ का जो हम आए हैं। अगर आप वो कर जाते हो ना, तो समझ लो अगले कई महीनों, कई साल के लिए आपके अंदर की बॉडी की गंदगी हट जाएगी और आपकी बॉडी पूरी तरह से रिजुविनेट हो जाती है। मतलब बोलते हैं ना कि पहले ज़माने में लोग फास्टिंग क्यों करते थे, ये व्रत व्रत जो है ना सिर्फ देवी देवताओं के साथ जुड़ी हुई प्रथाएं नहीं है, इनके पीछे सही में हमारे पूर्वज जो है उनका लॉजिक होता था कि जो हम दिन भर में खाते हैं, रोज़ाना में खाते हैं, हमारी बॉडी को भी रेस्ट चाहिए होता है, हमारी इंटेस्टाइन, सारे ऑर्गन्स को रेस्ट, आराम, ताकि वो जो अंदर गंदगी जमा हुई है वो उसको निकाल सकें। तो वो फास्टिंग होती थी। और फास्टिंग का मतलब ये नहीं कि कुछ नहीं खाओ, कई बार कुछ नहीं खाओ, कभी कई बार फलाहार फास्टिंग है, कई बार खाली सूप्स पे रहो, कई बार खाली सैलेड्स पे रहो। तो वो सब हमें पता नहीं है कि हमें कब क्या करना चाहिए, कौन से कॉम्बिनेशन में करना चाहिए। यहाँ पे वो ये नॉलेज भी देते हैं और आपको ऐसी ही डाइट पे भी रखते हैं और साथ ही साथ आपको ट्रीटमेंट्स देते हैं। गाइस, पंचकर्मा और नेचुरोपैथी के जो ट्रीटमेंट्स हैं वो इतने इफ़ेक्टिव हैं कि मैं सोचती थी पहले आयुर्वेदा को ना काम करने में बहुत लंबा टाइम लगता है, यहाँ पर एक ट्रीटमेंट होता है और आपकी गंदगी ऐसे फ्लश आउट होती है। मतलब मैं आपको ट्रीटमेंट्स के नाम नहीं बोल रही हूँ, बट बहुत सी चीज़ें आपको पता भी नहीं चलेगा। जब होगा ना तो आप खुद हैरान होगे कि इतना गंद था बॉडी में, इतना कुछ अंदर जमा था। मैं तो बड़ा हेल्दी लाइफस्टाइल लीड करती हूँ, हम तो घर का खाना खाते हैं, हम तो सब ये हैं। मतलब जिन लोगों को लगता है ना कि उनको बीमारियाँ नहीं हैं, उन्हें पता चलेगा उनके शरीर के अंदर क्या जमा है, ठीक है, जब वो निकलेगा। सिर्फ ज्ञान नहीं बांट रहे हैं, यहाँ आपको ट्रीटमेंट भी दे रहे हैं और आपको ऐसी डाइट पे भी रख रहे हैं। और यहाँ जो भी आता है ना, अगर ओवरवेट है 5 किलो तो 7 दिन में लूज़ करके जाता ही जाता है, और जो अंडरवेट है उसको वो हेल्दीली गेन करवाते हैं। लेकिन मुश्किल ये होता है कि आपको अपनी will power strong रखनी पड़ेगी, क्योंकि ये करना आसान नहीं है जब आप एक अच्छी सी लाइफ जी रहे हो, खाने पीने ऐश करने वाली, तो यहाँ आकर सात्विक लाइफ में सडनली आ जाना 7 दिन के लिए वही, 7 दिन के लिए वही करना जो ये कह रहे हैं। लेकिन अगर आपने कर लिया तो आप ज़िंदगी भर इस एक्सपीरियंस को भूलोगे नहीं। इसीलिए I think Patanjali Yoggram को ना अपनी ऐड इतनी करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो यहाँ से ठीक होके जाते हैं ना वो खुद इनके प्रमोटर्स बनते हैं। जैसे कि मैं कर रही हूँ, मुझे किसी ने तो नहीं कहा ना करने को। और पहले 2 दिन तो मैं रो रही थी कि भैया ये क्या बकवास है। आज मुझे कोई आंटी अंकल भी मिलते हैं ना, जो मैं सुनती हूँ यहाँ योगग्राम में घूमते हुए, डाइनिंग हॉल में बात कर रहे हैं या कहीं कि क्या है, हम तो कल वापस जा रहे हैं, हम आज आए थे। तो अब मैं उनको कन्विंस करती हूँ कि 2 दिन और रुक जाओ अपनी लाइफ के लिए, अपनी बॉडी के लिए। तो <laughs> रिचा हैरान हो रही है कि ये खुद रोने वाली आज दूसरों को समझा रही है कि मत जाओ यहाँ से, पूरा करके जाओ कोर्स। मुश्किल है लेकिन बहुत अच्छा है आपकी बॉडी के लिए, बहुत अच्छा है। ज़्यादा लंबा बोल दिया मैंने <laughs> बट कोई नहीं, I hope अगर आप में से कोई सोच रहा है तो ज़रूर जाएं। और अगर आप अपने या आपके अपने शरीर की ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स से परेशान हैं जो कि सुनने में शायद छोटी प्रॉब्लम्स है, कॉन्स्टिपेशन सबसे बड़ी बीमारी is constipation, जिसकी वजह से और बड़ी बड़ी बीमारियां शरीर में आती ही आती हैं, तो उसको बिल्कुल इग्नोर मत करें। तो मैं ऐसी छोटी प्रॉब्लम्स भी है ना, आपको गैस्ट्राइटिस होता है, गैस बनती है, कॉन्स्टिपेटेड रहती हूँ, सिर दर्द रहता है, सर्वाइकल रहता है, इनको छोटा मत समझो, आओ और ठीक करवाओ। फिर अंदर कुछ और है तो वो भी निकल के आएगा यहाँ और यहाँ ठीक किया जाएगा। बहुत इफेक्टिव है। और अगर आपको कोई बड़ी बड़ी बीमारी है जिसके लिए एलोपैथी आपको बहुत घुमा रही है, बहुत पैसा खर्च करवा रही है या कह रही है उसके पास इलाज नहीं है, यहाँ है। मतलब हमारे अपने देश में इतना ख़जाना भरा पड़ा है, हमें पता नहीं है। और हम अमेरिका, लंदन, कनाडा, यूके जाते हैं अपने इलाज कराने। गाइस यहाँ आओ, अपने इलाज कराओ। जय गुरु जी, जय बाबा रामदेव। <laughs> और सिर्फ इलाज ही नहीं होते भैया, ब्यूटिफिकेशन भी होती है। हमें चंदन, हल्दी, मुल्तानी मिट्टी के लेप भी लग रहे हैं सनबर्न के लिए, स्किन के कोई इश्यूज हैं, लोगों को ल्यूकोडर्मा है वो यहाँ आए हुए हैं, अल्सरेटिव कोलाइटिस है, कैंसर है वो लोग यहाँ आए हुए हैं और सब कर रहे हैं। जब हम इतने मजबूर हो जाते हैं ना जीवन के में कि हमें ऐसी बीमारी हो गई है, तब हम हर चीज़ करने को तैयार होते हैं कि बस हमें बचा लो, हम कुछ भी करेंगे, चाहे तुम हमें खाने को दे रहे हो या नहीं दे रहे, खूब व्यायाम करा रहे हो, कुछ करा रहे हो, वो लोग करते हैं क्योंकि उनको जीने की इच्छा है। पर जो थोड़े ठीक हैं और वो यहाँ आते हैं ना, उन्हीं से नहीं टिका जाता, यार ये क्या है, खाने में कुछ देते नहीं है और सैर इतनी करनी पड़ती है क्योंकि यहाँ वॉक होती है आपकी, बहुत वॉक होती है। ऑल्दो यहाँ पर आपको इधर उधर ले जाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कार्स हैं, लेकिन आप वेट ही नहीं करते उनकी, आप वॉक कर करके जाते हो जगह जगह, अपना ट्रीटमेंट सेंटर जाना है, फिर योगा जाना है, शेड्यूल होता है पूरा आपके दिन का आपको मिलता है। तो आपका मतलब जो वेट लॉस है उसमें से आधा तो वॉकिंग से ही हो जाता है। यहाँ पे इतनी वॉकिंग आप अपनी लाइफ में खुद नहीं कर रहे होगे, और वो अच्छी वाली वॉक है। मतलब क्यों अच्छी वाली वॉक है? क्योंकि जब आप वॉक करते हो ना तो आपको आसपास जो देखने को नज़ारा मिलता है ना, that is such a healthy food for your eyes guys. इतनी खूबसूरत इन्होंने ये जगह बनाई है, जगह जगह फ्लावर्स ही फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स ही फ्लावर्स हैं। ऐसी जगहें तो मैं सपने में सोचती हूँ। बहुत ही प्यारी जगह है। बस ज़्यादा नहीं बोलूँगी, बहुत ज़्यादा बोल देती हूँ मैं भी ना, रुकती नहीं हूँ ना, ऐसे ही होता है मेरे साथ। कोई बात नहीं, आप समझ जाओ।
ये देखो गाइस, अपना थैला लिया, छतरी ली और मैं अपनी कुटिया से चल पड़ी हूँ ट्रीटमेंट सेंटर की तरफ, क्योंकि मेरा ट्रीटमेंट का टाइम हो गया और अब सैर करते हुए पैदल जाऊंगी वहाँ तक। ये देखो नज़ारा, देखो आप, रास्ता देखो आप, कितना सुंदर है। हर जगह आसपास इस तरह फूल भरे हुए हैं, कहीं ऐसे लाइनों में, कहीं पूरी पूरी क्यारियाँ भरी हुई हैं, पेड़ हैं, इतनी खुली जगह है, ऊपर क्लियर आसमान है, धूप भी आपको यहाँ मिल रही है, विटामिन डी जो है वहाँ तो हमें मिलता ही नहीं, हम निकलते ही नहीं हैं। और यहाँ ऐसी गर्मी नहीं है जो बर्दाश्त ना हो, क्योंकि ऊंची जगह पे आप वो देख रहे हो, दूर पहाड़ियाँ भी दिखती हैं यहाँ से। दिखाऊँ मैं आपको जूम करके? नहीं, अभी नहीं हो रहा है, मेरे एक हाथ में छतरी है तो मैं अभी जूम नहीं कर सकती। आसपास पहाड़ियाँ भी हैं तो ठंडक होती है, सुबह और शाम ठंडक बर्दाश्त नहीं होती, यहाँ इतनी ठंड होती है स्वेटर पहनने पड़ते हैं, लेकिन दिन भर में गर्मी हो जाती है, तो प्लेजेंट भी है। वो देखो वहाँ वो डोम दिख रहा है आपको, वहाँ पे योगा होती है शाम को, सुबह दूसरी जगह। यहाँ यज्ञ चिकित्सा हवन वगैरह होते हैं, उसकी धुनी आप लो, वो भी बहुत हर्ब्स आपको फ़ायदा करती हैं। देखो फ्लावर्स देखो आप कितने सुंदर हैं। यहाँ पर ट्रीटमेंट सेंटर्स हैं, लेडीज़ का अलग साइड पे है, जेंट्स का अलग साइड पे है। और फूल देखो यार, खूबसूरती देखो तुम यहाँ की,
अब ये चीज़ आंखों को देखने को मिलेगी तो कौन फ़ोन में घुसेगा, है ना। तो ये आंखों का आहार है जो बहुत ज़रूरी है। वहाँ रहते हुए तो हम लोग अपने लैपटॉप्स, आईपैड्स, टीवी में घुसे रहते हैं। मुझे वहाँ जाना है, पंचकर्मा योगालय। और ये देखो बीच में पॉन्ड है, लोटस के पत्ते, अभी लोटस खिला नहीं हुआ, कोई सुबह सुबह भी दिख जाता है एक आधा कोई। ये देखो कितना खूबसूरत है। हाँ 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 हाँ। लो जी गाइस, मैंने अपना ट्रीटमेंट करा लिया। मैं रूम पे अपनी कुटिया में आ गई थी और अब 5 बज गए हैं, समय है शाम का काढ़ा पीने का। तो हम जा रहे हैं भोजनालय, अपना अपना जूस या काढ़ा जिसको जो भी लिखा है 5 बजे वो पीने। धूप आंखों में आ रही है। ये देखो एक ट्रीटमेंट है मेरा, शिरोधारा हुआ है आज, और नी के लिए हॉट कोल्ड कंप्रेस, बहुत सारे ट्रीटमेंट्स हैं यहाँ बेटा, आओगे तो पता चलेगा। लो अपने Jiju और पार्थ से भी मिल लो, वो पानी भर रहे हैं, जल भरा जा रहा है। पार्थ,
हेलो।
अच्छा कैसा लग रहा है आपको यहाँ पार्थ?
घुइयां।
धुइयाँ लग रहा है?
हाँ, घुइयां फीलिंग।
हाँ ठीक है। और आपके पिताजी से पूछते हैं, Jiju इधर आओ, उधर धूप में फिर ऐसे ऐसे आंखें होती हैं।
हाँ जी, हमारी आंखें ऐसी ऐसी होती हैं।
Jiju आपको कैसा लग रहा है यहाँ?
बहुत आनंद आ रहा है मुझे।
हाँ
इन्होंने मेरा 5 किलो वजन कम करा दिया 5-3 दिन में।
बताओ, इनका तो एक ही दिन में हो गया था आते ही, 2 दिन में। हाँ मैंने अभी तक चेक नहीं किया है कि मेरा कितना गया, और बेटे का तो हमारा <laughs> कुछ नहीं गया है, 1 किलो गया है इसका, लेकिन कोई बात नहीं, वो अभी वापस बढ़ जाएगा, वो बता रहे हैं।
पता नहीं कितना गया है।
हेलो गाइस, आज देखो डिनर में सबकी थाली कितनी सुंदर है, और अपनी प्रिया दीदी की थाली देख लो। ए, मम्मी। गुड मॉर्निंग गाइस, ये रिचा, हाय। सुबह के बजे हैं 4 और हम जा रहे हैं अपनी रूटीन पे। यहाँ पे ऐसे होता है, सुबह मॉर्निंग में 4 o'clock उठकर आपको कुछ क्या करना होता है, इनको क्या कहते हैं,
क्लेंजिंग क्रिया, षटकर्म,
हाँ षटकर्म, क्लेंजिंग क्रियाएं करने जाना होता है। बहुत सारी चीज़ें हैं, सबको अलग अलग मिलती हैं उनकी प्रॉब्लम्स के हिसाब से। कुछ कॉमन होती हैं जैसे नेज़ल क्लेंजिंग, आई जलनीति बोलते हैं उसको, जलनीति, आँखों का आई वॉश होता है मेडिकेटेड वाटर से, ऐसे थ्रोट और नोज़ क्लीनिंग होती है रबर थेरेपी से, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
जलनेति।
तो वही हम अभी करने जा रहे हैं। और उसके बाद वहाँ से सीधा योगा क्लास बाबा रामदेव के साथ 2 घंटे। फिर एक और प्रक्रिया होती है मिट्टी की पट्टी एंड ऑल that. फिर उसके बाद हम जाएंगे डॉक्टर के पास, क्योंकि आज हमें डिस्चार्ज लेना है, कल हम जाने वाले हैं वापस, तो डिस्चार्ज आज ही लिख दिया जाता है।
और उसके बाद फिर अपना ब्रेकफास्ट एंड ऑन, पूरा दिन चलता रहेगा। तो देखो अभी पूरा अंधेरा है और यहाँ काफ़ी ठंड है और हम जा रहे हैं सुबह सुबह तैयार होके। <laughs> हाँ मज़ा आ रहा है यार, और लग भी नहीं रहा, उठना भी मुश्किल नहीं लग रहा यहाँ तो।
मजा आ रहा है कि नहीं?
4 बजे अपने आप टिच नींद खुलती है, उठते हैं, पहनते हैं, तैयार होते हैं और चले जाते हैं। जबकि यहाँ ठंड भी कितनी है, आलस ही नहीं आ रहा, इन्होंने रूटीन ऐसी बना दी है। <laughs> सो गाइज पहला ट्रीटमेंट जो मैं कर रही हूँ, मतलब थेरेपी, वो ये है सुबह नोज़ क्लेंजिंग की जल थेरेपी। थोड़ा सा दिखाती हूँ आपको। एक नाक में से पानी जाएगा और दूसरे में से निकलेगा, तो जितनी भी गंदगी और म्यूकस है वो सब निकल जाता है। गाइस जल नीति हो गई, नाक एकदम क्लियर हो गया, सारा म्यूकस बाहर। और अब मैं जा रही हूँ आई वॉश का मेडिकेटेड वाटर लेने। ये रहा फॉर I wash. इसके अंदर डिप करके आईज को खोलना है 21 टाइम्स। सो गाइज मेरे सारे मॉर्निंग रिचुअल्स हो गए, मेरी आईज क्लीन है, नोज़ क्लीन है, थ्रोट क्लीन है। और अब हम जा रहे हैं योगा वाले ग्राउंड में जहाँ बाबा रामदेव होंगे। रिचा लाइट में तो चेहरा दिखा दे अपना।
लाइट में चेहरा देख लो मेरा,
ये देखो देखो गाइस, मेरे फेस से भी कम हो गया है ना वेट और फैट, ग्लो भी आ गया है।
एंड ग्लो भी आ गया।
वैसे सच्ची में कम हो गया, मोहित को भी फील हो रहा है, रिचा भी बता रही है और मुझे भी फील हो रहा है यार।
Naturopathy is the best. Go for it guys. Yoga, diet and naturopathy is the blessing.
And thanks to Richa क्योंकि वही हमें लेकर आए यार यहाँ पे। Thank you यार, God bless you. Guys हम योगा ग्राउंड पे आ चुके हैं। ये देखो सब अपनी सुबह की नेतियाँ करके यहाँ आ गए हैं। और एक एक कोई भी गद्दा ले लो, उस पर अपना ये बिछा लो, रूम में मिलता है चद्दर। मैंने तो ऊपर शॉल भी बिछा लिया because सुबह यहाँ बहुत ठंड होती है, बाप रे। और यहाँ रिचा अभी आ रही है, पानी भरने गई है, तो मैं शूज़ उतार के इस पर चढ़ जाती हूँ। और वहाँ स्टेज पे शुरू होगा सब कुछ और अभी आएंगे बाबा रामदेव भी। गाइस बाबा रामदेव आ गए स्टेज पे, वो रहे।
वो रहे बाबा रामदेव, जय बाबा रामदेव। गाइस मैंने बीच में ब्रेक लिया है, देखो आपको दिखा रही हूँ मैं, ये सब कर रहे हैं और बाबा रामदेव करा रहे हैं। दिख रहे हैं कि नहीं? बैठ जाओ भाई। वो देखो भाई साहब, ये रहे
के लिए कार्यक्रम है, बच्चों के लिए
मकर आसन। बाहर हो रही है बहसमबाजी। क्या हो गया है?
एक दिन में 6 किलो वजन कम हो गया।
हाँ
अंकल का 100 ग्राम नहीं कम हुआ तो अंकल परेशान है।
भैया, 2 दिन में 5 किलो कम हुआ है।
परेशान हूँ मैं तो, मजे ले रहा हूँ।
गर्म तो होता है शुरू शुरू में।
मैं क्यों परेशान हूँ?
लड़ाई क्यों हो गई सबकी?
नहीं नहीं, सब डिस्कस करने लगे। एक्चुअली ये बोलने लगे ना इनको।
तो ये मजे आपके साथ हो गए।
हाँ अंकल, मेरा तो 18 किलो टोटल कम हुआ है, शुरुआत में 5 किलो मेरा भी गया।
Good morning Parth.
तो अब नहीं घटेगा, अब ठीक है।
अब नहीं घट रहा ना अंकल, 1-1.5 किलो ही गया है अभी तक।
आप घटना चाह रहे हो?
हाँ, और थोड़ा हो जाता 2-3 किलो तो अच्छा है।
अरे तो कमजोर हो जाएगा फिर।
नहीं अंकल?
हाय गाइस, हम आपको ले आए हैं फिर से यहाँ। यहाँ पे आ रही है रोशनी,
हाँ, और ये आ गया मैं भी।
आ रही है, आ रही है।
और
आजा आजा, आ रही है रोशनी सामने से। ये रे Jiju, पार्थ और रिचा।
ये शॉर्ट गाय आ गए हैं, शॉर्ट गाय।
और गाइस हम आए हैं अपने लास्ट डिनर के लिए योगग्राम में।
यो
यस,
यो यो, कल हम जाने वाले हैं यहाँ से।
देखो, मेरे हाथ की भी हड्डियां निकाल दी इन्होंने यहाँ से।
योगग्राम।
मोहित ने 7.5 किलो वेट लूज कर लिया है, मैंने 5 kilo weight lose कर लिया है।
ओ my God,
6.5।
गाइस मोहित ने यहाँ पे 7.5 किलो वेट लूज किया है एक हफ्ते में,
सिर्फ मसल मसल बचे हैं, फैट सब निकल गया है।
मैंने 5 किलो वेट लूज किया एक हफ्ते में।
ओ my God,
ये पार्थ ने 1 किलो,
यस, जो करना नहीं चाहता था मैं।
रिचा ने 2 किलो, है ना?
या
ठीक है, रिचा ने ऑलरेडी पहले बहुत वेट लूज किया हुआ है, हमें ही जरूरत थी, इनको तो जरूरत भी नहीं थी, इन्होंने खामखा लूज कर लिया।
अब चिजल्ड हो गया हूँ मैं और भी ज्यादा।
तो आज हम अपना लास्ट डिनर करने जा रहे हैं और आज हमको मिल रही है रोटी।
मेरे को तो वैसे ही मिल रही थी।
इसको मिल रही थी बट हमें एक हफ्ते से रोटी नहीं मिली थी।
इनका जौ की रोटी मिलने वाली है आज,
हाँ,
रागी बाजरा।
रागी बाजरा। ओ my God.
हमें रागी बाजरा, इसको जौ की।
जहाँ मुझे मिलती है।
और कल हम होने वाले हैं फिर से आजाद। पार्थ को
और सुबह का नाश्ता हम जैसलमेर में ही करेंगे।
हाँ, कल हम ऋषिकेश जाएंगे एक दिन के लिए और वहाँ बाहर नाश्ता करेंगे। और पार्थ को अभी से यहाँ खुशबू आ रही है चाप की।
हाँ।
चलो चले डाइनिंग हॉल में। हाय गाइस, तो हमने डिनर कर लिया, हमें मिली रोटी। जीजू
रोटी थी पर सब्जी पर ठीक है।
हाँ, मतलब <laughs> रोटी तो थी एटलीस्ट।
लास्ट मील हमने फिनिश कर दिया है।
कैसी लगी आपको बाजरे ज्वार जौ की रोटी?
बिल्कुल अच्छा नहीं था आज।
ओ मेरा बच्चा।
हमने इनको बोला कुछ पनीर वनीर दे दो, आज लास्ट डे है खाने के लिए।
रिचा जी आपको कैसी लगी रोटी?
बहुत ही मस्त थी, अमेजिंग।
हाँ guys, हमारी रिचा की योगा क्लासेस ज्वाइन कर लो, आपको भी बहुत बेनिफिट होगा।
I love bajra ragi.
सिर्फ योगा क्लास नहीं, डाइट प्लान भी देती है और पूरा नेचुरोपैथी एकदम नेचुरल तरीके से खिला पिला के वेट लॉस करवाएगी, अच्छी अच्छी चीज़ें खिलाएगी।
Yes yes.
Details के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना मत भूलना।